हेलो प्यारे बच्चों, योग्य प्लेनेट में आपका स्वागत है। आज जो है हम लोग शुरू करने वाले हैं आपका नवोदय CHS और विद्या ज्ञान जैसे ये Sainik School आपके जो है जो नाइन्थ क्लास के बच्चे हैं जो तैयारी करने वाले हैं। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ जाइए। देखिए पिछली बार भी हमने बहुत अच्छा किया था, लेकिन उतनी अच्छा नहीं हो पाया जितना हमने कोशिश किया था, जितना हमने टारगेट लिया था। तो अब की बार हम लोग बड़ी रणनीति के साथ एक अच्छे जो है तरीके से जो है पूरी मेरी टीम जो है बहुत अच्छे अच्छे तरीके से सारे सब्जेक्ट को जो है एकदम से अपना सही करके बना के जो है हम लोग तैयार होकर टीम हमारी आई हुई है। इस बार हम लोग ऐसा करेंगे कि हमारे जितने भी विद्यार्थी हमसे जुड़ रहे हैं वो मतलब एक अच्छी मुकाम पे एक सफलता पाए, समझ रहे हैं ना। तो इसलिए जो है आप देख ही रहे हैं पूरा ये सिस्टम से अब की बार शुरू हो रहा है और खत्म जो है हमारा आपकी सफलता तक होगा, समझ रहे हैं ना। तो प्यारे बच्चों अब आप देखिएगा हम लोग क्या क्या चीजें लेके आ रहे हैं। अभी आ, आज चैप्टर भी चलेंगे। आपका जो पहला चैप्टर मैथ में आप जानते ही हैं, मैथ पढ़ाता हूं मैं। पहला चैप्टर जो है संख्या पद्धति रहेगी, और लेकिन क्या क्या चीजें आपके लिए इस बार नया है वो हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, जैसे कि मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो ध्यान देंगे, ये आप देख रहे होंगे तो ये जो है आप CHS के जवाहर नवोदय विद्यालय और Sainik School जैसे एंट्रेंस एग्जाम के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो प्यारे बच्चों आप एकदम सही प्लेटफॉर्म पे हैं। अब की बार कोई हमसे अचूक नहीं होगी, चूक नहीं होगी। एकदम ये जो है एकदम क्या है, इसको इसको बोलते हैं ना रामबाण जैसे बोला जाता है ना कि हर मर्ज की एक ही दवा है और ये दवा लेंगे तो आपका हर रोग जो है ठीक हो जाएगा। क्या क्या चीजें आपको मैं मतलब हमारी टीम जो है इसमें दे रही है, हमारा प्लेटफॉर्म क्या क्या चीजें आपको दे रही है यहाँ पे दिया गया। जैसे कि ऑल सब्जेक्ट का जो है ऑनलाइन क्लासेस चलेंगी, ठीक है। और उसके बाद से नोट्स और मतलब सारे चीजों का नोट्स जो है प्रॉपर तरीकों से मिलेगा। किसी भी बच्चों को नोट्स नहीं मिलेगा जो हमारे चैनल से बहुत अच्छे से और आ, क्या बोलते हैं ऐप से जुड़े हुए हैं, उनको जो है बेहतरीन तरीके से जो है नोट्स बना के दिया जाएगा एकदम प्रॉपर अच्छे वे में। और चैप्टर वाइज जो है इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चंस मिलेंगे चैप्टर वाइज जो है आपको, और ये जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको मिलेंगे हर चैप्टर वाइज। और हर फिफ्टीन डेज में, पंद्रह दिन में एक आपका जो है यानी देखिए मंथ में जो है दो, यहाँ पे देखिए लिया गया है टू, हर मंथ में जो है दो आपके टेस्ट होंगे। जैसे मान लीजिए कि फिफ्टीन डेज में आ, आपका जो है आ, सारे सब्जेक्ट में जो है मान लीजिए कि चार चार या तीन तीन या पांच पांच चैप्टर खत्म हुए हैं, तो उसके लिए जो है आपका पंद्रह दिन पे, इस पंद्रह डेज में आपका एक टेस्ट होगा। और उस टेस्ट का मैं आपको बता देता हूं कि क्या सिचुएशन रहेगा। उस टेस्ट में जैसे मान लीजिए कि हमारे यहाँ 500 बच्चे उस टेस्ट में बैठ रहे हैं, तो वो टेस्ट एकदम आपको लगेगा कि रियल आप एग्जाम में बैठे हैं, समझ रहे हैं? उस तरीके की देखिए बहुत मेहनत अब की बार किया गया है, उस तरीके की सारी चीजें प्लानिंग की गई है कि अगर आप टेस्ट में बैठते हैं तो आपको लगेगा कि सच में रियल हम एग्जाम में बैठ रहे हैं। जो एग्जाम की फीलिंग्स आप मार्च अप्रैल या जनवरी में करने वाले हैं, वो पहले हर मंथ में हम लोग दो बार वो फीलिंग देंगे आपको, समझ रहे हैं। और जैसे 500 बच्चे हमारे एग्जाम में बैठ रहे हैं इस वाले टेस्ट में, तो उसमें कौन सा रैंक आपका है ये हम लोग सुनिश्चित करेंगे, कितने मार्क्स आपने लाया है, कौन आपका क्वेश्चन सही है, ये सारी चीजें जो है एकदम बढ़िया डिटेल से, और हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी उसमें रहेगा, समझ रहे हैं। और टॉप टेन विद्यार्थियों का जो है, स्टूडेंट का जो है नाम भी उसमें शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। और बाकी चीजें जो है जो क्या बोलते हैं आपको और बताई जाएंगी कि उसमें क्या क्या चीजें आपको है, आप देंगे तो आपको चीजें पता चलती रहेगी, समझ रहे हैं। और डाउट सेशन भी चलेगा आपका, समझ रहे हैं। चाहे जिस टॉपिक से आपका डाउट है, अगर आप मैसेज करते हैं तो आपका डाउट सेशन भी हम लोग के यहाँ चलेगा। और देखिए अब बात आती है कि आखिर ये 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 सब क्या है, ये तो यही देखिए दुनिया की यही सही चीज है, समझ रहे हैं ना बात, आप समझिएगा, इसके बिना संभव नहीं है कुछ भी, समझ ही रहे हैं। देखिए ये जो आपने ये आप देख रहे हैं ना, ये वन थाउजेंड लिखा गया है, इसको कट करके जो है पांच सौ रुपया एक मिनिमम, ये समझ लीजिए ना कि अगर इतना हम लोग ले रहे हैं तो मुश्किल से इसमें कुछ बचत होगी। तीन या चार टीचर आपको पढ़ा रहे पढ़ाएंगे, समझ रहे हैं ना, और बाकी पीडीएफ वगैरह आपको सारी चीजें मिलेंगी। ऐप वगैरह बनाने में अगर कोई बच्चा जानता होगा तो जानता होगा कि किस तरीके के खर्चे आती हैं। तो ये एक मिनिमम पे है जिससे हम लोगों का जो है खर्च वहन हो सके, बस इसमें विशेष कुछ इसमें नहीं है। अभी हमको जो है बच्चों को सिर्फ जोड़ना है, हम लोगों का टारगेट यही है। अगर आपकी वो अगर आपकी सफलता होती है तो कुछ ईश्वर करेंगे, अगर होगा ऐसा तो हम लोग भी कुछ ना कुछ हम लोगों का भी होगा। लेकिन अभी फिलहाल में ये जो आप देख रहे हैं एक मिनिमम प्राइस रखा गया है। और ये भी देखिए, ये प्राइस जो है आपको ये दस मंथ के लिए है, ये मई जो है मई 2024 तक रहेगा। और टारगेट जो है यहाँ पे पहले ही दे दिया गया है कि ये टारगेट 24 वाला है। मई जो है 2024 में इसलिए रखा गया है कि तीन चार एग्जाम है। देखिए ये ऐसा सिलेबस हम लोग जो है बनाए हैं कि सारे एग्जाम के लिए सिलेबस एकदम फुलफिल रहेगा, आपके अधिक हो जाएंगे लेकिन कम नहीं, एकदम ये ऐसी रणनीति बनाई गई है। अभी आपको दिखाया जाएगा, देखिएगा। तो कुछ एग्जाम्स जनवरी फरवरी में हो जाते हैं, लास्ट जो है आपका मार्च अप्रैल तक सब समाप्ति हो जाते हैं। जैसे इसका एग्जाम सबसे लास्ट में होता है, मार्च अप्रैल में होता है, तो उसके CHS का या नवोदय का ऐसे, तो उसके हिसाब से ये प्लानिंग की गई है। अगर आप 10 मंथ के हिसाब से जितना ये लिखा गया है उसके हिसाब से भी अगर आप इस पे देखेंगे, भाग करके देखेंगे, कुछ नहीं है, समझ रहे हैं ना, मात्र के है। तो आइएगा देखिए बात कहां पे, अब हम लोगों का ये पहला चैप्टर है, समझ रहे हैं, और इसका नाम है प्यारे बच्चों संख्या पद्धति। एकदम से सिस्टमेटिक तरीके से चलेगा, ठीक है।
संख्या पद्धति, इसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में Number System. नंबर का मतलब होता है संख्या और सिस्टम का मतलब एक तरीका, एक सिस्टम तरीके में नंबरों को किस सिस्टम में जो है हम लोग पढ़ते हैं वही इसमें जो है आपको बताया जाएगा नंबरों के बारे में, और वो एक सिस्टम। सुनिएगा, देखिए बात यह है कि दुनिया में कोई भी आप नंबर देख रहे होंगे, बुक वगैरह में जो भी मैथ में आप नंबर देख रहे हैं वो दस अंकों से मिलके बना है। टोटल कितने अंक से मिलके बना है? दस अंक से मिलके बना है। वो अंक कौन कौन से हैं? तो जीरो है, एक है, दो है, तीन, चार और ये पांच, ये छह, सात, आठ और ये नौ। इसके बाद कोई ऐसा एक अंक नहीं है जिससे आपके जो है क्या बने हैं, कोई नंबर बना हुआ है। मैं प्यारे बच्चों आपको क्या बताना, ये आप छोटी छोटी बातें आपको लग रहा होगा, लेकिन छोटी छोटी बातें ही जड़ें मजबूत करती हैं, समझ रहे हैं ना। तो आइएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि ये जो है आपका दस अंक है। जैसे आपने बोला, जैसे आपने बोला कि सर पच्चीस लिख के दिखाइए, तो ये रहा आपका पच्चीस। पच्चीस का मतलब ये जो आपको दो दिख रहा है ये वाला है एक अंक, और ये जो आपको पांच दिख रहा है ये वाला, तो ये एक नंबर दो अंकों से मिलकर ये एक नंबर तैयार हो गया जिसको हम लोग पच्चीस बोलते हैं। अब देखिए इतनी छोटी छोटी बातें तो मैं आपको नहीं बताऊंगा कि पच्चीस को ऐसे पच्चीस लिखते हैं या आप लिखेंगे इसको ट्वेंटी फाइव। ये वाली चीजें जो है आप छोटे क्लास में सीख के आए होंगे। ये ये आपको शब्दों में और अंकों में, यानी आपको वर्ड्स में और नंबर्स में लिखने के लिए नहीं यहाँ पे सिखाया जाएगा। तो ये चीजें मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूं कि आप जानते होंगे। अब बात आ गई अंकों की, तो दस अंक होते हैं और उन्हीं दस अंकों से मिलकर संख्याएं बनती है। अब संख्याएं बहुत सारी हैं, अनंत हैं। अब देखिएगा, अब संख्या के बारे में अगर आप देखेंगे ना तो संख्या कैसी कैसी हो सकती है। तो संख्या जो है, अगर फिलहाल में अभी दो चीजों पे मैं बात करूं तो संख्या कोई भी आप लेंगे तो एक आपका सम संख्या होगा, कोई भी संख्या आप लेंगे एक सम संख्या होगा जिसे हम लोग इवन नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इवन नंबर, इवन नंबर बोलते हैं। तो एक आपका जो है सम संख्या होगा जिसे हम लोग इवन नंबर बोलते हैं। क्या है? जिस संख्या के अंत में, जिस संख्या के इकाई स्थान पे, जिस संख्या के यूनिट प्लेस पे आपका क्या क्या आएगा? जीरो, दो, चार, छह और आठ। जिस संख्या के यूनिट प्लेस पे जीरो, दो, चार, छह, आठ आता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? सम संख्या बोलते हैं। जैसे आपको मैं कुछ बता देता हूं, जैसे एग्जाम्पल जो है, जैसे मान लीजिए कि मैंने बोला एक हजार चौबीस, एक हजार चौबीस, ये हमने इसका इकाई अंक देखा, यूनिट प्लेस देखा और हम समझ गए कि ये कौन सी संख्या है, सम संख्या है। ठीक है, इस पे ज्यादा बात नहीं करूंगा क्योंकि बहुत छोटी बात है। अब आइएगा, लेकिन मैं बोल ही रहा हूं एक सिस्टम से हम लोग चलेंगे। अब दूसरा जो है आपका क्या नंबर है, विषम संख्या। विषम संख्या को हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं ऑड नंबर। देखिए लैंग्वेज डुअल रहेगा हमेशा। और पिछली बार हम लोग क्लास लिए थे तो बहुत बच्चे जो है मैसेज किए थे, सर इंग्लिश में, कुछ बच्चा कर रहा था हिंदी में। लीजिए हिंदी इंग्लिश दोनों आपका चलेगा, क्वेश्चंस भी आपके हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेंगे। अब ये जो है आपका, इसे बोलते हैं हम लोग ऑड नंबर।
ऑड नंबर, ऑड नंबर का क्या है? ऑड नंबर का ये है, देखिए यहां पे ना एक डिफिनीशन इसका ये भी दे सकते हैं सम संख्या का कि जो संख्या दो से कटती है उसे सम संख्या बोलते हैं। अब इसको देखिएगा विषम संख्या, जो संख्या सम नहीं होगा वो विषम है। देखिए सम संख्या और विषम संख्या के आधार पर संख्या दो ही टाइप की है, या तो सम संख्या होगा नहीं तो विषम संख्या होगा। कोई भी आप संख्या लिख के देख लीजिएगा। तो अब ये देखिए, जैसे मान लीजिए कि मैं यहाँ पे बोल दिया 125, तो 125 आपका क्या है, 125 का मतलब ये है कि एक विषम संख्या है। क्यों? क्योंकि ये दो से नहीं कटेगा। क्यों? क्योंकि ये विषम संख्या सम संख्या नहीं है, और जब सम संख्या नहीं है तो वो विषम संख्या है। तो इतना ठीक है। अब आइएगा, इतना आप जानते होंगे लेकिन मैं फिर भी जिक्र कर देता हूं थोड़ा थोड़ा चीज। आइएगा क्या, जैसे मान लीजिए कि ये संख्या हो गया, सम संख्या विषम संख्या आप जान गए। अब ये सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब आप जो है ये जानते होंगे जिसको हम लोग बोलते हैं स्थानीय मान। क्या है आपका स्थानीय मान? स्थानीय मान का मतलब है आपका आ, ये जो है आपका एक स्थानीय मान है और एक है जातीय मान जिसको बोलते हैं। और जातीय मान, जातीय मान का है ये जो है इसे बोलते हैं face value, face value English में बोलते हैं, और इसे बोलते हैं आपका प्लेस वैल्यू। देखिए दिमाग पे नहीं आ रहा था लेकिन कोई बात नहीं, प्लेस वैल्यू बोलते हैं, ठीक है, इसे इंग्लिश में प्लेस वैल्यू बोलते हैं। देखिए मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूं कि मेरे बच्चे जानते होंगे, लेकिन फिर भी मेरा काम क्या है, याद दिलाना है। तो आइएगा, स्थानीय मान का मतलब है जो भी संख्या दी गई है उसका स्थान बताइए, कौन सा, किस स्थान पे है, यूनिट प्लेस पे है कि टेंस प्लेस पे है कि हंड्रेड प्लेस पे है कि आपका थाउजेंड प्लेस पे है, या ऐसे, या इकाई स्थान पे है कि दहाई स्थान पे है कि सैकड़े वाले स्थान पे है, ऐसे। जैसे मान लीजिए कि कुछ नंबर मैं दे देता हूं, ऐसे मैंने लिख दिया कुछ भी, जैसे ऐसे लिख दिया ऐसे। अब पूछेगा इसमें आपसे बोल दिया कि एक का क्या बोल दिया, एक का स्थानीय मान बताओ, एक, एक किस स्थान पे है, तो एक जो है इकाई के स्थान पे है, तो एक का स्थानीय मान एक ही होगा। जैसे आपसे बोल दिया पांच का स्थानीय मान बताओ, पांच का स्थानीय मान, तो पांच कहाँ है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, तो ये थाउजेंड जगह पे है, तो पांच हजार इसका स्थानीय मान होगा। तो ये स्थानीय मान में यानी प्लेस वैल्यू में स्थान बताना रहता है कि वो किस स्थान पे है। अब आइएगा फेस वैल्यू में क्या होता है, फेस वैल्यू का मतलब है फेस। जैसे आप आईने में अपना फेस देखते हैं, शीशे में अपना फेस देखते हैं तो कौन दिखता है, आप देखेंगे तो आप ही दिखेगा, समझ रहे हैं, आप ही दिखेंगे उसमें। तो ये देखिएगा, जैसे मान लीजिए आपसे कोई पूछ दिया कि पांच का फेस वैल्यू बताओ, तो पांच का फेस वैल्यू पांच ही होगा। एक का फेस वैल्यू बताओ तो एक ही होगा, जीरो का फेस वैल्यू बताओ जीरो ही होगा। बात समझ रहे हैं, जिसका फेस वैल्यू पूछेगा, जातीय मान जिसका पूछेगा, जिसका भी पूछ रहा है संख्या में वही अंक हो जाएगा। बात समझ रहे हैं।
ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये एक बेसिक जानकारी है। बाकी हम लोग चलते हैं कि हमारा जो है ये किस तरीके से जो है क्या क्या आगे है। ये जो है आपका Number System है, ठीक है। अब इसमें जो है आइएगा Number System में देखिएगा आगे होगा, मैं यहां पे आपको बताता हूं, ध्यान दीजिएगा। जब आप छोटे बच्चे होंगे, थोड़ा सा आप दूसरे वे में देख रहे हैं हम लोग, ठीक है, प्राकृतिक संख्या जिसे हम लोग बोलते हैं क्या चीज, नेचुरल नंबर। जब हम लोग कोई भी होगा, हम हैं या हमारे पिताजी हैं या आप हैं या कोई भी होगा, जब हम लोग शुरू, जब छोटे बच्चे रहते हैं ना, तो गिनती जब शुरू करते हैं तो कहां से करते हैं आप बताइए? तो आप ना गिनती वन से ही शुरू करते हैं। कोई भी आदमी शुरू किया होगा अपने जीवन में, जब छोटे बच्चे हम लोग रहते हैं तो वन से ही शुरू होती है। तो आपका प्राकृतिक संख्या यहां से वन से स्टार्ट होता है, one two three four five, और ये प्राकृतिक संख्या कहां तक होती है, अनंत तक। प्राकृतिक संख्या कहां पे होती है, अनंत तक। तो ये जो है आपका प्राकृतिक संख्या है। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या वन, ये पूछा गया क्वेश्चन है, सुन लीजिएगा। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या वन। कोई बच्चा बोलता है कि अच्छा इससे छोटा तो जीरो है तो जीरो बोल देते हैं, नहीं, जीरो एक प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या वन, सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या तो कोई भी नहीं है, अनंत उसको बोल देते हैं। समझ रहे हैं, अनंत का मतलब है कि कोई सीमा नहीं है, हमारी संख्याएं कहां तक है, बात समझ रहे हैं। तो ये प्राकृतिक संख्या है। प्राकृतिक संख्या के बाद हम लोग पढ़ते हैं पूर्ण संख्या। क्या पढ़ते हैं? पूर्ण संख्या, जिसे हम लोग बोलते हैं होल नंबर। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों? Whole number. क्या बोलते हैं? Whole number. Whole number का मतलब ये है, ध्यान देंगे थोड़ा सा आप, जैसे देखिए प्राकृतिक संख्या चल रहा था, लेकिन दिक्कत तब हुई जैसे मान लीजिए कि हमें लिखना है दस, अब किसी को पता ही नहीं चल रहा था कि दस लिखे कैसे, क्योंकि हमें जीरो के बारे में अभी जानकारी ही नहीं थी। समझ रहे हैं? जैसे मान लीजिए कि दो में से दो घटाएंगे तो आखिर यहाँ पे क्या होगा, पता ही नहीं चल रहा था, क्योंकि इसके बारे में अभी जानकारी ही नहीं थी। समझ रहे हैं? तो बात ये आई कि तब जाके जीरो का निर्माण हुआ और बोला गया कि जब प्राकृतिक संख्याओं के समूह में, ध्यान दीजिएगा, प्राकृतिक संख्याओं के समूह में जीरो को शामिल कर लिया जाए, जीरो को प्राकृतिक संख्या ये था एक से लेकर और ये डॉट डॉट कहां तक, अनंत तक, ऐसे अनंत। तो ये प्राकृतिक संख्या है। प्राकृतिक संख्याओं के समूह में जब जीरो को शामिल कर लिया गया तो उसे हम लोग बोलते थे, बोलते हैं पूर्ण संख्या। बोलना शुरू हो गया क्या चीज, पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या का मतलब होल नंबर। सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये प्राकृतिक संख्या कंप्लीट नहीं थी, जब उसमें जीरो आया तो कंप्लीट हो गया, उसकी कमी पूरी हो गई, तो पूरी हो गई, इसीलिए इसे होल नंबर बोलते हैं। बात समझ में आ रही है प्यारे बच्चों?
अब आइएगा होल नंबर के बाद, अच्छा ध्यान दीजिएगा, सबसे छोटा होल नंबर जीरो, सबसे बड़ा होल नंबर क्या होगा, यानी पूर्ण संख्या अनंत। बात समझ में आ रही, ऐसे पूछता है। अब देखिएगा आप ना अगर कंपेयर करेंगे तो ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं, क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं होल नंबर होता है? क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं, क्या सभी नेचुरल नंबर होल नंबर होते हैं? तो यस या नो में जवाब दीजिएगा, यस, हाँ, क्योंकि सभी प्राकृतिक संख्याएं किसके अंदर आ जा रही है, होल नंबर के अंदर। देखिए ये तो प्राकृतिक संख्या है, देखिए प्राकृतिक संख्या का मतलब जीरो, सॉरी पूर्ण संख्या का मतलब जीरो, और प्लस में क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, प्राकृतिक संख्या, यही ना है, देख लीजिए आप प्राकृतिक संख्या। तो जीरो प्लस प्राकृतिक संख्या को क्या बोलते हैं, होल नंबर। तो सभी प्राकृतिक संख्याएं होल नंबर होते हैं, लेकिन सभी होल नंबर प्राकृतिक संख्या नहीं होता है। क्यों? क्योंकि ये तो प्राकृतिक संख्या है, ये होल नंबर भी है, प्राकृतिक संख्या भी है, ये होल नंबर भी है, प्राकृतिक संख्या भी है, ये होल नंबर है और प्राकृतिक संख्या भी है, लेकिन जीरो केवल होल नंबर है, प्राकृतिक संख्या नहीं है। देख लीजिए, क्योंकि प्राकृतिक संख्याओं में ये आ ही नहीं रहा है। बात समझ रहे हैं? तो ये पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या के बाद आता है इंटीजर, जिसे हम लोग बोलते हैं पूर्णांक। पूर्णांक, पूर्णांक का मतलब है इंटीजर, इंटीजर्स, ठीक है। अब सुनिएगा, ये देखिएगा, ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर और ये डॉट डॉट कहां तक, अनंत तक। अब इधर देखिएगा, जीरो के इस तरफ बाएं तरफ minus one, minus two, minus three, minus four, dot dot ये कहां तक, अनंत तक। तो देखिएगा इसमें माइनस प्लस वाली भी संख्या आती है, माइनस वाली भी संख्या आती है, और इसे जो है हम लोग क्या बोलते हैं, आपका जो है पूर्णांक बोलते हैं। जीरो भी आता है, प्लस वाली संख्या भी आती है और माइनस वाली संख्या भी आती है। इसे हम लोग बोलते हैं धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक, धनात्मक पूर्णांक। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, धनात्मक पूर्णांक, यानी पॉजिटिव। क्या बोलते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स, इंटीजर्स क्या बोलते हैं, पॉजिटिव इंटीजर। और इधर वाले को हम लोग बोलते हैं, इस वाले को हम लोग बोलते हैं ऋणात्मक, ऋणात्मक क्या बोलते हैं, ऋणात्मक पूर्णांक। और ऋणात्मक पूर्णांक जो है, ऋणात्मक पूर्णांक में जो है आपका आ जाएगा, इसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं आपका negative, negative, negative integers, negative integers. तो बात समझ रहे हैं, ये आपका जीरो के बाद वाली धनात्मक संख्या है और जीरो के इस तरफ वाले बाएं तरफ वाले क्या बोलते हैं इसे, ऋणात्मक संख्या, ऋणात्मक पूर्णांक बोलते हैं। तो बात यहां पे अब ध्यान देंगे थोड़ा सा और कि क्या सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्णांक होते हैं? यस, क्योंकि देखिए ये है प्राकृतिक संख्या ये वाला, और ये पूर्णांक के अंदर आ रहा है, तो सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्णांक होते हैं।
सभी पूर्ण संख्या पूर्णांक होता है, यस, क्योंकि जीरो भी इसमें शामिल है। अब इधर से चलेगा, क्या सभी पूर्णांक होल नंबर होते हैं? नहीं, क्योंकि होल नंबर में होल नंबर में आपका केवल पॉजिटिव वाली बातें आती है, नकारात्मक वाली बातें नहीं आती। क्या सभी पूर्णांक प्राकृतिक संख्या होता है? नहीं, क्यों? क्योंकि आपका ऋणात्मक वाले प्राकृतिक संख्या में नहीं आता है। तो प्यारे बच्चों, मुझे ऐसा उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे। एक सेकंड थोड़ा सा मैं तो आइएगा, ध्यान दीजिएगा। ये आपका जो है अब इससे आगे चलेंगे, इसके आगे वाला आपका है रेशनल नंबर यानी परिमेय संख्या। क्या है? परिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या के बारे में प्यारे दोस्तों थोड़ा लंबा टाइम लिया जाएगा, तो बाद में बात होगी, क्योंकि इसमें परिमेय संख्या को रेशनल नंबर क्या बोलते हैं, रेशनल नंबर। तो इसमें थोड़ा सा ये लंबा इसमें टाइम लगेगा, क्योंकि इसमें जो है परिमेय संख्या कितने प्रकार की होती है वो बताया जाएगा, परिमेय संख्या किसे कहते हैं वो बताया जाएगा, परिमेय संख्या को संख्या रेखा पर प्रदर्शित करो ये बताया जाएगा, दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्या निकाल के दिखाओ ये बताया जाएगा, दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी आ, कौन आ, आ, दो परिमेय संख्याओं के बीच में दो या तीन या चार कितनी भी परिमेय संख्या बताओ ये बताया जाएगा, दो परिमेय संख्याओं का तुलनात्मक करके बताया जाएगा कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो ये आगे बात होगी। अब आइएगा, एक प्यारा सा आपको मैं फिगर यहाँ पे देता हूं, ध्यान देंगे। देखिए, अच्छा ये देखिए, अब ये पूर्णांक दिया है तो पूर्णांक का मतलब आप जानते हैं कि पूर्णांक का मतलब अभी मैंने बताया कि जिसमें प्लस वाली भी बातें आएंगी, वन टू थ्री और ये फोर ये फाइव डॉट डॉट ये, और यहाँ पे माइनस वन और ये minus two minus three dot dot ये अनंत तक। तो ये आपका पूर्णांक है। क्या मैं बोल रहा हूं आगे यही था, मैं एक ही पेज में बता दिया, देख खोल खोल के आपको मैं दिखाऊंगा, सुनिएगा। मैं एक फिगर आपको देने वाला हूं जो आपके आ, आपको जानना जरूरी है, ध्यान दीजिएगा, देखिएगा कैसे। तो यहां से आप आइएगा, कुछ मैं यहां से ऐसे ले लेता हूं, ऐसे यहां पे ऐसे दिख रहा है एक, ये ऐसे चिपकेगा क्या, ये दो हो गया, ठीक है, ये तो ऊपर जा रहा है, थोड़ा सा मैं मिटाता हूं। प्यारे दोस्तों मैं आपको ना बढ़िया से सजा के देने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। थोड़ा सा नीचे लिया जाएगा, यहाँ पे देखिए तो हो जा रहा है ये। चलिए ये बहुत बड़ा बड़ा हो जाएगा ना ये, चलिए कोई बात नहीं, आइए हटाइए इसको, मैं हाथ से ही बना देता हूं।
आइएगा देखिएगा, ये आपको जानना जरूरी है इसलिए मैं बता रहा हूं। देखिए ये एक जो है ऐसे है और मैं इसे बोल देता हूं क्या चीज, ध्यान देंगे, थोड़ा सा इसे पतला कर दे रहा हूं। इसे मैं बोल देता हूं प्राकृतिक संख्या, बोल रहा हूं आप सुनिएगा, प्राकृतिक संख्या। और मैं एक और ऐसे फिगर बना रहा हूं और इसे जो है मैं बोल देता हूं पूरा पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या ये। और एक मैं ऐसे फिगर बना देता हूं और इसे मैं बोलता हूं पूर्णांक, पूर्णांक। एक और ऐसे फिगर बना देता हूं ऐसे, और इस लास्ट वाले को मैं बोलता हूं परिमेय संख्या, परिमेय संख्या। और एक यहां पे फिगर बना देता हूं जिसे मैं आपको बता देता हूं अपरिमेय, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। और इन सबको एक डब्बे में अगर मैं भर दूं, एक डब्बे में भर दूं तो यहाँ पे ये डब्बा में जो है आप लिख सकते हैं वास्तविक संख्या। वास्तविक संख्या दो टाइप के, एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या। तो परिमेय संख्या में ये सारे आ जाते हैं, समझ रहे हैं। देखिए सारी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं होती है, सभी पूर्ण संख्याएं पूर्णांक होता है, सभी पूर्णांक परिमेय संख्या होता है। अब इधर से देखिएगा, क्या सभी परिमेय संख्या पूर्णांक होता है? नहीं। क्या सभी परिमेय संख्या पूर्णांक होता है? नहीं। पूर्ण संख्या, क्या सभी परिमेय संख्या प्राकृतिक संख्या होता है? नहीं। इस तरफ से जाएंगे तो नहीं और इधर से जाएंगे तो हाँ। बात समझ रहे हैं, इसलिए आपको मैं फिगर दिया हूं। और ये वाली चीज जो है मैं कोशिश कर रहा हूं कि थोड़ा सा ऊपर कर दूं इसे, ये ऐसे देखिए, आप इसे नोट कर लीजिए, ये बीच में जो है। चलिए तो आइएगा, अब हम लोग जो है चलते हैं। देखिए दूसरा क्या है, नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर आप जानते हैं प्राकृतिक संख्या है, समझ रहे हैं ना। जो हम लोग बचपन में सबसे पहले संख्याओं को पढ़ते हैं उसे प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। होल नंबर का मतलब है पूर्णांक, पूर्णांक का मतलब जो प्राकृतिक संख्याओं में शून्य को जब शामिल कर लिया जाएगा तो उसे क्या बोलते हैं प्यारे दोस्तों, पूर्णांक। अब ये जो है आपका एक प्यारा सा जो है आ, क्या इसे बोलते हैं, ये आपका एक प्यारा सा टॉपिक है जिसे हम लोग बोलते हैं प्राइम नंबर। प्राइम नंबर का अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या किसे कहते हैं तो सुनिएगा, जो खुद और खुदा से कटता है, जो खुद और खुदा से कटता है उसे हम लोग अभाज्य संख्या बोलते हैं, यानी प्राइम नंबर बोलते हैं। या जो खुद और खुदा से कटता है उसे प्राइम नंबर बोलते हैं। या जिन संख्याओं के केवल दो गुणनखंड हो, आइएगा यहां पे लिख के आपको मैं बताता हूं, जिन संख्याओं के, जिन संख्याओं के केवल केवल दो गुणनखंड हैं, दो गुणन गुणनखंड होते हैं, उसे दो गुणनखंड होते हैं। पहले रुक जाइए, यहाँ पे उसे मत लिखिए। दो गुणनखंड होते हैं, उसमें एक वन और दूसरा स्वयं वो संख्या होती है, स्वयं वह संख्या होती है। नहीं समझ में आएगा घबराइए मत। जैसे उदाहरण में आप देखिएगा, जैसे जैसे दो, दो के कितने गुणनखंड है, तो आइएगा ध्यान देंगे, एक एक है और एक दो। गुणनखंड मतलब जानते हैं क्या होता है? गुणनखंड का मतलब होता है फैक्टर, मतलब इसके इसके इसको इसको इस दो को कौन कौन सी संख्या काट सकती है, तो इसको एक एक पूरा पूरा विभाजित कर देगा और एक दो। इसके अलावा और कोई ऐसी संख्या नहीं है जो दो को पूरा पूरा विभाजित कर दे। अच्छा, मैं थोड़ा सा फ्रेम से बाहर आ जा रहा हूं, लेकिन कोई बात नहीं। तो ये देखिएगा दो, अब दो के बाद जैसे देखिए तीन, तीन को कौन कौन काट सकता है, तो एक एक काटेगा और एक तीन। तो यही तो मैं लिखा हूं, जिन दो संख्या, जिन संख्याओं के केवल दो गुणनखंड, देखिए दो गुणनखंड आपको दिख रहे हैं, दो गुणनखंड होते हैं और उसमें एक तो वन होता है, एक आपका क्या होता है, एक तो वन होगा। देखिए वन, जैसे कि मान लीजिए कि एक और उदाहरण लेता हूं, जैसे कि पांच, जैसे कि सात, जैसे कि ग्यारह, बस इतना ही, बाकी चीजें आप बाद में बताता हूं। तो इसका आप गुणनखंड देखिएगा, इसका गुणनखंड क्या होगा, एक होगा और पांच होगा। इसका क्या होगा, तो इसका एक होगा और सात होगा। इसका क्या होगा, तो एक होगा और ग्यारह होगा। तो मैं क्या बोल रहा हूं, ध्यान देंगे, ये बोल रहा हूं कि एक सब में दो गुणनखंड है, दोनों में से एक तो स्वयं एक होगा, एक होगा, एक होगा, और एक खुद वो संख्या होगी, जो दूसरा जो फैक्टर है उसका गुणनखंड है वो स्वयं वो संख्या होगी। तो बात समझिएगा, अभी मैंने क्या बोला कि जिन जो संख्याएं खुद और खुदा से कटता है, खुद का मतलब स्वयं, स्वयं से, और खुदा मतलब एक, आप जानते ही भगवान एक है, <coughs> तो उसे जो है हम लोग क्या बोलते हैं, अभाज्य संख्या बोलते हैं। और अभाज्य संख्याओं की संख्या अनंत है, कोई सीमा नहीं है, बहुत दूर तक है। लेकिन जितना हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, जितना हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, उतना मैं जो है आपको बता देता हूं, ठीक है। तो आइएगा कुछ एक आपको जो है बेहतरीन जो है अभाज्य संख्या पर, अभाज्य संख्या पर एक बेहतरीन आपको लेक्चर में दिखा के दे के दिखाता हूं। एक भी क्वेश्चन अभाज्य संख्या से आ जाए तो आपका नहीं छूटेगा, इस चीज की गारंटी है, इस चीज की क्या है, गारंटी है। आइएगा देखिएगा, तो इसमें आप समझ गए हो कि अभाज्य संख्या यानी प्राइम नंबर किसे कहते हैं, जो खुद और खुदा से कटता है उसे प्राइम नंबर कहते हैं। खुद का मतलब स्वयं हो संख्या, सात तो सात, और खुदा मतलब एक, तो इसके दो ही गुणनखंड होते हैं। तो आइएगा अभाज्य संख्या जो है, कौन कौन अभाज्य संख्या है थोड़ा सा हम लोग ध्यान देंगे, ठीक है। कौन कौन अभाज्य संख्या है थोड़ा सा हम लोग ध्यान देंगे। तो आइए प्यारे बच्चों, मैं एक छोटा सा जो है ऐसे जो है एक नक्शा बनाता हूँ और इसी नक्शे में जो है आपको बताऊंगा तो प्यारा लगेगा आपको भी, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद आप आइएगा यहाँ पे, ये देखिएगा, एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और ये नौ, दस। एक्चुअली मैं ये गिनती में लिखूंगा यहाँ पे, लेकिन गिनती नहीं लिखूंगा, उसी में आपको प्राइम नंबर लिखूंगा। एक से लेकर दस तक। सुनिएगा, प्राइम नंबर शुरू होता है दो से, दो, ठीक है, दो, उसके बाद से तीन, तीन के बाद से चार, पांच, पांच के बाद आपका कौन सा सात। अब इस वाले दस तक हो गया। अब आइएगा ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, तेरह के बाद से आपका जो है सत्रह, और सत्रह के बाद से कितना उन्नीस, ठीक है। अब उन्नीस के बाद आइएगा यहां पे जो है आपका तेईस, तेईस के बाद पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस, उनतीस के बाद देखिएगा इकतीस, इकतीस के बाद से आपका कितना होगा सैंतीस, ठीक है। अब सैंतीस के बाद यहाँ पे आइएगा इकतालीस, इकतालीस के बाद कितना होगा तिरालीस, और तिरालीस के बाद प्यारे बच्चों कौन सा होगा सैंतालीस, इक्यावन, बावन, तिरपन, तिरपन होगा, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, संतावन, उन्नीस तीस संतावन, अंठावन, उनसठ, क्या होगा उनसठ होगा, ठीक है। उनसठ के बाद साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौसठ, पैंसठ, छाछठ, सड़सठ, और ये आपका नौ छः पंद्रह नहीं होगा, ये आपका देखिए इकहत्तर, तिहत्तर, और ये उन्यासी, और उन्यासी के बाद इक्यासी, बयासी, तिरासी, तिरासी आपका आठ तीन ग्यारह, तिरासी, ठीक है, चौरासी, पचासी, छियासी, सत्तासी, आठ सात पंद्रह, सतासी के बाद अट्ठासी, नवासी, नवासी, और आपका जो है नब्बे होगा, इक्यानवे, बानवे, बानवे हो गया, तिरानवे, यस तिरानवे, तिरानवे तो तीन से कटेगा जी, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, संतानवे, ये सौ तक टोटल अभाज्य संख्या मैंने लिख दिया आपको। अब देखिएगा ये टोटल है कितना, थोड़ा सा ये मैं देख लेता हूं कि सही है कि नहीं। ये चार, चार, आठ, दस और दस, और ये कितना होगा बारह, दस दो बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, पचास तक टोटल पंद्रह अभाज्य संख्याएं होती है तो ठीक है। पंद्रह के बाद सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, ठीक है, एकदम सही है, यही आपका जो है। अब यहाँ पे आइएगा, अब सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा, मैं जो बोल रहा हूं उस पर आप गौर फरमाइएगा। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो, नोट करिएगा आप। सबसे सबसे पॉइंट नंबर वन, सबसे छोटी अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या बराबर क्या चीज, दो। ठीक है, सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य अभाज्य संख्या केवल दो ही एक ऐसी अभाज्य संख्या है जो सम है, तो सम अभाज्य संख्या कौन है, दो है। अब आइएगा एक से, एक से ये हो गया एक से बीस तक, बीस तक कुल, कुल कितनी अभाज्य संख्या है, कितनी अभाज्य, ध्यान रहे ये मैं ऐसे ही नहीं लिख रहा हूं, ये कहीं ना कहीं एग्जाम में आए हुए हैं। एक सेकेंड, ये गड़बड़ हो गया क्या, यहां पे चला गया। हाँ ये देखिए, एक से बीस तक कुल कितनी अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है, तो आप देख लो चार और चार आठ, टोटल कितनी अभाज्य संख्या है, आठ। अब यहां पे आइएगा, ध्यान देंगे, एक से एक से बीस तक तक की अभाज्य अभाज्य दिख रहा है संख्या, संख्या का योग, योग बराबर कितना होता है, सतहत्तर होता है। ठीक है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो, सब सम अभाज्य संख्या कौन सी है, तो दो, बस एक ही ऐसा एक सम संख्या है जो अभाज्य है और वो कौन सा है, दो। एक से बीस तक कुल कितनी अभाज्य संख्या होती है, आठ, आप गिन सकते हैं, देखिए आठ। एक से बीस तक की कुल अभाज्य संख्याओं का योग कितना होता है, सतहत्तर। अब आइएगा थोड़ा सा यहां पे आ जाइए, इसमें देखिए थोड़ा सा जगह इसमें भी बना देता हूं। यहां से एक से एक से पचास तक, पचास तक, पचास तक कुल कितनी अभाज्य संख्या है, कितनी अभाज्य अभाज्य संख्या है, तो आप एक से लेकर पचास तक टोटल पंद्रह अभाज्य संख्याएं हैं और इनका योग, योग मैं कोष्टक में लिख देता हूं, योग तीन सौ अट्ठाईस होता है। ये समझ लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट। आप कहेंगे कि सर ये क्यों लिखवा रहे हैं, मैं तो काउंट कर लूंगा। वहां पे एग्जाम में ना आप लिख के काउंट करना शुरू करेंगे ना तो आप एकदम असफल हो जाएंगे। इस चीज की आप ये आप एकदम समझ लीजिए। एग्जाम में हमको पूरी सारी चीजें हमको एकदम याद होनी चाहिए, वहां पे जाके सोचना नहीं है, वहां पे टाइमिंग का खेल है, समझ रहे हैं। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे जानना, यहीं पे जानना जरूरी है। एक से लेकर पचास तक को टोटल कितनी अभाज्य संख्या है, पंद्रह, और उनका योग पूछ ले तीन सौ अट्ठाईस तुरंत। आप कहेंगे कि सर मैं तो जोड़ लूंगा, जोड़ लेना, जोड़ लोगे बेहोश हो जाएगा वहीं पे भाई, जोड़ोगे ना वहीं पे बेहोश हो जाओगे। अब आइएगा एक से एक से सौ तक, सौ तक, सौ तक कुल कितनी अभाज्य संख्या है? कितनी अभाज्य संख्या है? तो एक से लेकर सौ तक पचास अभाज्य संख्या है। अगर कोई इनसे पूछ दे कि एक से लेकर सौ तक की अभाज्य संख्याओं का योग बताओ, एक हजार साठ होता है। जैसे मैं याद किया हूं वैसे आपको भी याद करना होगा, क्योंकि वहां पे अगर आप जोड़ने चले गए तो बस करिए, उस साल आपका सिलेक्शन नहीं होगा, चौबीस में आपका सिलेक्शन नहीं होगा। या तो आप छोड़ दो, नहीं तो जोड़ो ही मत, और नहीं तो उससे अच्छा है कि आप अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, याद करना शुरू कर दीजिए। तो एक से लेकर सौ तक की कुल कितनी अभाज्य संख्या है? पच्चीस। उनका योग कितना होता है? तो आपका जो है एक हजार साठ होता है। अब आइएगा थोड़ा सा और आगे, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन है? एक सौ एक। नोट करिए, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? एक सौ एक। अब फिर मैं आपसे पूछ देता हूं कि तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या कौन सी है? तो ये आपका नौ सौ संतानवे है, याद रखिएगा। और सबसे छोटी कितनी है? एक सौ एक। ये पूछा हुआ है, इसीलिए मैं आपको जो है ये सारी चीजें बता रहा हूं। जिस तरीके की बात यह है कि युद्ध आपको करने जाना है तो आप युद्ध पहले कैसे हुआ है उसकी तैयारी आप घर ही पे पहले करेंगे, तभी आप युद्ध के मैदान में आप जीत सकते हैं। पता ही नहीं है कैसे युद्ध हो, किससे लड़ना है, गाय से लड़ना है कि भैंस से लड़ना है, कैसे क्वेश्चन आएंगे, तो आप ऐसे ही बस मुंह उठा के चले गए तो नहीं होगा, समझ रहे हैं ना, टाइम लगेगा, दो चार पांच साल ऐसे ही लग जाते हैं, आप जानते ही हैं। उसमें एक दो सालों का जो है वो रहता है, एक बार फॉर्म भरेंगे नहीं होगा तो फिर नहीं होता है, दूसरी बार आपको टाइम भी नहीं मिलेगा। तो ये जो है आपका टोटल अभाज्य संख्या है, ठीक है। अब अभाज्य संख्याएं के बाद से देखिए, ये जो मैं आपको बताया हूं ना, आप नोट कर लेना, नोट करके आप किसी को दिखा लो, किसी को समझा लो, या किसी कोचिंग संस्थान में चले जाओ, देखो इतना मटेरियल अभाज्य संख्या पे कोई नहीं देने वाला है, देगा तो लगेगा आ करने, समझ रहे हैं ना। तो इस चीज को आप समझिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई खराब पढ़ा रहा है, पढ़ा रहा होगा, लेकिन मैं इतने दिन से पढ़ा रहा हूं कि ये सारी चीजें मुझे अब पूरे एकदम से मतलब जानकारी है कि क्या बच्चों को देना चाहिए, समझ रहे हैं ना। तो ये अगर इतने चीजें देखिए, एक दो तीन और यहाँ पे चार, और इस वाले में जो है आपका दो है, और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या ये, तीन अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या एक सौ एक, तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या नौ सौ संतानवे। इतनी बात अगर अभाज्य संख्या से रिलेटेड आपको याद है। एक चीज और, अभाज्य संख्या को ना रूढ़ संख्या भी बोलते हैं, हिंदी वाले बच्चे रूढ़ संख्या, रूढ़ संख्या भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रूढ़ संख्या। अभाज्य संख्या को रूढ़ संख्या भी बोलते हैं। तो ये जो है आपका अभाज्य संख्या से अगर एक भी गलती से प्रश्न आएगा छूटेगा नहीं आपसे, ये अगर आप मेरा नोट्स आपके पास होगा तो। ये सारे नोट्स जो शुरू में मैंने एक्सप्लेन करके वो फिगर में बताया था, जो आपको ये एक बैच के बारे में हम लोग बोले थे कि आप परचेज कर लेना, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए का है वो बैच, आप परचेज कर, ये सारी चीजें आपको जो है एकदम विधिवत तरीके से मिलेंगी, समझ रहे हैं। तो अब आइएगा इसके बाद से है, अगर आप अभाज्य संख्या समझ गए हैं तो अब आपको समझना है भाज्य संख्या, जिसे हम लोग बोलते हैं कंपोजिट नंबर। भाज्य संख्या का मतलब है वह संख्या जिसके दो से अधिक गुणनखंड हैं। जैसे दो से अधिक गुणनखंड का मतलब है जैसे चार, चार के कौन कौन गुणनखंड है, मतलब चार को कौन कौन काट देगा, पूरी पूरी विभाजित करेगा, एक दो और वे स्वयं क्या होगा चार। तो देखिए दो से अधिक गुणनखंड, जिन संख्याओं का दो से अधिक गुणनखंड होगा उसे हम लोग बोलते हैं भाज्य संख्या। जैसे छह है तो छह में आ जाइए, देखिए तो दो है, सॉरी एक है, दो है, तीन है और ये छह है, तो ये चार इसको काटने वाले हैं। तो अभाज्य संख्या में क्या होता है, केवल दो गुणनखंड, और इसमें क्या होता है कि दो से अधिक गुणनखंड, दो से अधिक जिन संख्याओं के दो से अधिक गुणनखंड होंगे उसे हम लोग कंपोजिट नंबर बोलते हैं। और भाज्य संख्या कभी कभी बेहोश हो जाता है बच्चा, पूछ दिया जाए कि सबसे छोटी कंपोजिट नंबर कौन सा है, समझ रहे हैं ना, सबसे छोटा भाज्य संख्या कौन सी है, बच्चा एक दो तीन ऐसे गिनने लगता है। लेकिन ध्यान रहे सबसे छोटी, एकदम नोट कर लीजिए, बड़े बड़े बच्चों को जाके पूछ लीजिएगा जो आपके आसपास में बच्चे होंगे ना, बेहोश हो गया तो फिर से बात किया। सबसे छोटी भाज्य संख्या, भाज्य संख्या क्या है, चार। नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, समझ रहे हैं। इसके बाद से देखिएगा भाज्य संख्या के बाद से जो है अब ये कह रहा है कि सह अभाज्य संख्या या सापेक्ष रिलेटिव प्राइम नंबर और ये को प्राइम नंबर, ये आपका है। सुनिएगा, इसका नाम पे मत जाइएगा कि अभाज्य लिखा है या प्राइम लिखा हुआ है तो प्राइम नंबर होगा, नहीं। ऐसी दो संख्या, ऐसी दो प्राकृतिक संख्या है जिनके बीच केवल एक कॉमन हो, जिनके बीच एक कॉमन हो। जैसे आप देखिएगा, ऐसे देखिएगा आपका पांच, चार और पांच, इनके बीच कितने का अंतर है, अंतर नहीं सॉरी, इनके बीच क्या कॉमन है, तो एक कॉमन है, सिर्फ एक। तो समझिएगा ये आपका क्या है, आपका सह अभाज्य संख्या है, समझ रहे हैं ना, सापेक्ष अभाज्य यानी मतलब को प्राइम नंबर है। सुन लीजिएगा एक बार और, जिन संख्याओं के बीच, जिन दो संख्याओं के बीच केवल एक कॉमन हो, एक वन, जैसे इसमें क्या है, इसमें जो है मतलब कुछ भी उनमें कॉमन नहीं हो, वन का मतलब यही ना है कि कुछ भी कॉमन नहीं, क्योंकि वन तो सब में रहता है। देखिए एक गुणे चार बराबर चार, तो इसमें वन तो है ही है। मान लीजिए कि सोलह लिखेंगे तो सोलह गुणे वन बराबर सोलह, तो वन का कोई मतलब नहीं है गुणनखंड होने का। तो सिर्फ एक कॉमन हो, एक के अलावा कुछ भी नहीं हो, वो उसे क्या बोलते हैं, सह अभाज्य संख्या बोलते हैं। अभाज्य संख्या के नाम पर बच्चों को लगता है कि अभाज्य संख्या होगा उसमें, नहीं, वो भाज्य भी हो सकता है, अभाज्य भी हो सकता है। जैसे सुनिएगा दो और तीन, ये भी आपका सह अभाज्य है, क्योंकि इनमें कॉमन अगर देखेंगे तो सिर्फ एक कॉमन है और कुछ कॉमन नहीं है। यानी जिन दो संख्याओं का एचसीएफ, सुन लीजिएगा ध्यान से, जिन दो संख्याओं का एचसीएफ मसप एक होगा वो आपका सह अभाज्य संख्याएं कहलाती हैं। और वो दो संख्याएं प्राकृतिक संख्या होती है, कुछ भी हो सकता है, उसमें प्राइम नंबर भी आ सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं। यही इसीलिए मैंने दोनों एग्जांपल दिया। देखिए इसमें आपका कोई प्राइम नंबर नहीं है, ये ये जो है कंपोजिट नंबर है, यानी भाज्य संख्या है, और ये अभाज्य संख्या है, समझ रहे हैं ना। ऐसे भी हो सकता है छह और आपका यहाँ पे सात, छह सात, ये आपका क्या है, ये जो है आपका सह अभाज्य संख्या है। जिन दो प्राकृतिक संख्या, फिर से एक बार और, जिन दो प्राकृतिक संख्याओं के का मसा एक हो उसे हम लोग जो है सअभाज्य संख्याएं बोलते हैं। अभाज्य नाम पे बच्चे डर जाते हैं और लगता है कि नहीं नहीं भाज्य होना जरूरी है, ऐसा कुछ नहीं है। अब आइएगा इसके बाद ट्विन प्राइम बोल रहा है। ट्विन प्राइम का मतलब होता है जुड़वा अभाज्य। जुड़वा अभाज्य का मतलब है प्यारे दोस्तों, प्यारे बच्चों, कि जिन दो अभाज्य संख्याओं के बीच दो का अंतर हो, इसमें अभाज्य संख्या रहना एकदम जरूरी है। जैसे फिर से एक बार मैं बोल देता हूं इसका डेफिनेशन कि जिन दो अभाज्य संख्या, फिर से एक बार और, जिन दो अभाज्य संख्या, जिन दो अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, अभाज्य ही होना चाहिए। जिन दो अभाज्य संख्याओं के बीच का अंतर दो है उसे हम लोग जो है ट्विन प्राइम नंबर बोलते हैं। जैसे पांच, सॉरी तीन और पांच, इनके बीच का अंतर कितना है, दो है। देख लो आप इनके बीच का अंतर देखेंगे, अंतर तो कितने का है, दो का है। तो ये जो है ये वाला आपका तीन पांच क्या हो जाएगा, ट्विन प्राइम हो जाएगा। अब आइएगा दूसरा, जैसे पांच और सात, इनके बीच में भी दो का अंतर है, ट्विन प्राइम है। अब देखिएगा सात, सात तो नहीं होगा, ग्यारह और तेरह होगा, ग्यारह और तेरह ये ट्विन प्राइम है, सत्रह और उन्नीस ट्विन प्राइम है, और उसके बाद से सत्रह उन्नीस के बाद से कौन सा, इकतालीस और तिरालीस, ये आपका ट्विन प्राइम है, इकहत्तर और तिहत्तर ये आपका ट्विन प्राइम है। ऐसे ट्विन प्राइम होते हैं, मतलब कि वो प्राइम नंबर होगा और उनके बीच का अंतर, उनके बीच का, दोनों के बीच का अंतर कितना होगा, दो होगा, उसे हम लोग ट्विन प्राइम बोलते हैं। तो प्यारे बच्चों मुझे लग रहा है कि आप चीजें समझ रहे होंगे, और समझ रहे हैं ना तो फटाक से जो है आप क्या करिएगा, लाइक कमेंट सब्सक्राइब वगैरह करते रहिएगा। अब एकदम फटाफट जो है एकदम जितनी एनर्जी के साथ हम लोग बैच लेके आए हैं, जितने एनर्जी के साथ हम लोग आपको पढ़ा रहे हैं, आप उतनी ही एनर्जी के साथ थोड़ा शेयर कर दीजिए, समझ रहे हैं ना, शेयर करिए और फैलाइए। तो प्यारे बच्चों आज के लिए इतना ही, बाकी चीजें मैं बोला ही कि रेशनल नंबर के बारे में कल वीडियो में शूट किया जाएगा, क्योंकि मैं बोला कि रेशनल नंबर में आपको क्या क्या चीजें मिलेंगी, रेशनल नंबर को जो है क्या कैसे कि किसको रेशनल नंबर बोलते हैं ये बताया जाएगा, ठीक है। दूसरा बात, रेशनल नंबर जो है, रेशनल नंबर के बाद से इसके टाइप बताए जाएंगे कि कौन कौन से इसके टाइप हैं। रेशनल नंबर को मैं आपको संख्या रेखा पर यानी नंबर लाइन पे आपको वो सजा के दिखाऊंगा कि कैसे संख्या रेखा पर प्रदर्शित करते हैं रेशनल नंबर को। रेशनल नंबर की क्या क्या गुण है अवगुण है, ये सारी चीजें बताई जाएगी, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में।
आज आपका इतना ही काम है, इसको पढ़ो ध्यान से और थोड़ा शेयर कर दो दोस्तों के साथ कि योग्य प्लेनेट जो है आपका शुरू हो चुका है। नया बैच 2024 के लिए बहुत बेहतरीन तरीके से सफल होने के लिए जो है एक बहुत अच्छी रणनीति लेके सर लोग आए हैं, तो आप फटाफट जुड़ जाइए। आज के लिए इतना ही प्यारे दोस्तों, कल बाकी चीजें।